नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आश्विन माह कृष्ण पक्ष की अमावस्या के दिन लग रहा है सूर्य ग्रहण। इस दिन सौ पितृ अमावस्या है। ये साल का अंतिम और दूसरा सूर्य ग्रहण है। शनिवार के दिन होने के कारण इस अमावस्या को शनिचरी अमावस्या कहेंगे। अब इस दिन सूर्य ग्रहण है तो कुछ खास प्रयोग भी किए जाएँगे। तमाम तरह के नजर दोष, बाधाओं, तंत्र मंत्र क्रियाओं से बचने के लिए और जीवन में उन्नति धन आने के लिए। तो इस बार का सूर्य ग्रहण हालाँकि भारत में दिखाई नहीं देगा, इसलिए सूतक भी मान्य नहीं होगा, लेकिन तमाम तरह के जो प्रयोग हैं उसको किए जाएँगे, पूजा पाठ किए जाएँगे। गर्भवती महिलाएँ खास सावधानियाँ रखेंगी। अमावस्या जो शनिवार के दिन है और इसलिए इसे शनिचरी अमावस्या कहा जाएगा। इस दिन लग रहा है सूर्य ग्रहण। हालाँकि यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन अमावस्या शनिवार के दिन पड़ने के कारण इसे शनिचरी अमावस्या भी कहा जाता है, जो कि शनि देवता जो न्याय के देव हैं उनका दिन है और कर्मों का फल वो देते हैं। अब जिस व्यक्ति के कर्म अच्छे हैं उनको अच्छा फल मिलता है, लेकिन बुरे कर्म हैं तो बुरे फल मिलता है। तो शनि अमावस्या के दिन आप कुछ विशेष प्रयोग करके शनिदेव का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। ज्योतिष की माने तो शनि अमावस्या के दिन काली गाय का पूजा करना चाहिए। वैसे तो गाय का कोई भी रंग हो, काला रंग को शनिदेव से जोड़कर देखा गया है। हालाँकि आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे। मान्यता है कि अगर आप शनिदेव की पीड़ाओं से, यानी उनके दशा अंतर दशा ढैया साढ़े साती से बहुत परेशान हैं, तब एक छोटा सा काम कीजिएगा। आप बूंदी के लड्डू या गुड़ की छोटी छोटे आठ डली गाय को खिलाइए, फिर गाय की सात बार परिक्रमा करें और इसके बाद गाय की पूंछ से अपने सिर को आठ बार झाड़ लें। ऐसा करने से शनि दोष दूर हो जाता है और शनिदेव के आशीर्वाद से दुख कष्ट भी दूर होते हैं। अब शनिचरी अमावस्या है, इस दिन बहुत सारे प्रयोग किए जाएँगे जिससे आपके जीवन की मुश्किलें समाप्त हो। तो शनिचरी अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ की पूजा जरूर करना चाहिए। पीपल के पेड़ में दूध जल अर्पित करें, फिर पाँच पीपल के पत्तों पर पाँच तरह की मिठाई या कोई भी मीठी वस्तु या पाँच पीपल के पत्ते पर आप गुड़ की डली पाँच जगह रख दें, फिर पीपल के पास इसको रख दें और घी का दिया जलाएँ। सात बार पीपल का परिक्रमा करें, संभव हो तो एक पीपल का पेड़ भी लगाएँ। तो ऐसा करने से शनि दोष से मुक्ति मिलती है, नौकरी व्यवसाय में उन्नति मिलती है। अगर आप चाहते हैं कि शनिदेव की खूब कृपा मिले तो इस शनि अमावस्या के दिन शनिदेव का आशीर्वाद पाने के लिए शनि अमावस्या के दिन नौ ग्रह मंदिर अगर है आपके आसपास तो जाकर शनिदेव की चालीसा या दशरथ के शनि स्त्रोत का पाठ करें, शनिदेव के मंत्र का जप करें तो आपके लिए बढ़िया रहेगा।
शनिदेव को नीला रंग बहुत पसंद है, तो नीले रंग का पुष्प अर्पित करने से वो प्रसन्न होते हैं। ये इस अमावस्या के दिन एक छोटा सा प्रयोग करें। सुबह उठकर सबसे पहले तो घर के मुख्य दरवाजे पर थोड़ा सा पानी का छिड़काव करें। आप चाहें तो गंगा जल भी छिड़क सकते हैं। तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी गंगा जल के समान पवित्र हो जाता है। इससे क्या होगा, अतृप्त आत्माएं शांत हो जाएंगी। रात भर में जो निगेटिव एनर्जी विचरण करती है, जो निगेटिव एनर्जी आपके दरवाजे पर आई है, जो इधर उधर है, वो निगेटिव एनर्जी शांत हो जाएगी जैसे ही आप जल का छिड़काव करेंगे। इसके बाद जब घर की साफ सफाई कीजिए तो साफ सफाई करने के बाद घर में फिटकरी मिले हुए पानी से पोछा जरूर लगवाइएगा। आप नमक का भी पोछा लगवा सकते हैं, आपकी मर्जी पर है। लेकिन झाड़ू पोछा लगवाने के बाद एक छोटा सा काम भी करना है, और वो ये है कि एक बर्तन में आप पानी ले लें, उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें। अब पूरे घर में छिड़काव करें। बाकी बचा हुआ पानी थोड़ा सा मुख्य दरवाजे पर डालें और बाकी पौधे में डाल दें। भगवान सूर्य को जब जल अर्पित कीजिएगा तो जल में जैसे कि आपको स्वास्थ्य की समस्या है तो रोली डालकर अर्पित करें। वैवाहिक जीवन की या विवाह की मुश्किलें हैं तो हल्दी डालकर अर्पित करें। अगर आप विद्यार्थी हैं तो ब्लू कलर का इंक डालकर अर्पित करें। लेकिन जब हम पितर देवों के निमित्त बात करते हैं तो सिर्फ काला तिल, एक चुटकी काला तिल डालकर आप भगवान सूर्य को ही अर्पित करें। आपके पितृदेव इसी से संतुष्ट हो जाएंगे और उनका मार्ग में जो परेशानी है वो आसान हो जाएगा। इसके बाद आप अगर संभव हो तो पास के किसी पीपल के वृक्ष में जल जरूर अर्पित कीजिएगा। वैसे भी शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष की महिमा बढ़ जाती है और इस दिन पीपल के पेड़ के जड़ में माँ लक्ष्मी का भी निवास होता है। और शनि जब अमावस्या हो तो क्या होता है, पीपल के पेड़ की पूजा करने से आपके शनि दोष भी समाप्त होते हैं, जीवन की आपके करियर रोजगार की मुश्किलें समाप्त होती है। तो एक लोटा जल में एक चुटकी काला तिल, एक चम्मच या दो चार बूंद दूध, थोड़ी सी मिश्री या गुड़ ले लें, सफ़ेद पुष्प जिसमें गंध कम हो वो डाल दें और एक चुटकी अक्षत संभव हो तो ले लें। अब ले जाकर पीपल के पेड़ में अर्पित कर दें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय का खूब जप करें। अगर नौकरी रोजगार की समस्या हो तो काला धागा लेकर जाइएगा और पीपल के पेड़ की डाली में ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए आप पहले इसको लपेटिए, जितनी मर्जी उतनी बार, एक बार दो बार आपकी मर्जी पर है, लेकिन सात गांठ एक बार से ही लगा दीजिएगा, यानी एक एक दो तीन चार पाँच छः सात करके आप इसको लगा दीजिए और अपनी मन्नत कहें और घर आ जाएं। जीवन की मुश्किलें कम होंगी, नौकरी रोजगार की समस्या दूर हो जाएगी, क्योंकि ये धागा आपकी मन्नत को पूरी करता है। और शाम के समय पीपल के नीचे एक दीपक जरूर जलाइएगा। संभव हो तो दीपक में आप एक चुटकी काली उड़द डाल दें, अगर नहीं है तो काला तिल भी डाल सकते हैं। और दीपक में अगर काला धागा या काले कपड़े की बाती लगा सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप रुई की बाती यूज कर लीजिएगा।
अब ये तो थी पीपल के वृक्ष की महिमा, लेकिन इस दिन श्री हरि विष्णु और भगवान शिव दोनों की ही पूजा होगी। अगर आप शिव जी को एक लोटा जल में कुशा घास डालकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें तो आपके पितृ संतुष्ट हो जाएंगे, उनको मोक्ष मिल जाएगी, आपके पितृदोष शांत हो जाएंगे। तो आपके जीवन में बड़े बदलाव होंगे। अगर जीवन में बहुत परेशानी है, आपके राहु केतु परेशान कर रहे हैं, आपके पितृदोष आपको परेशानी दे रहे हैं, तब शिव जी के मंदिर में चले जाएं। और अगर राहु केतु परेशान करे तो दो लौंग अर्पित कर दें, शिव जी से प्रार्थना करें। वैसे तो कुछ नहीं भी अर्पित करते हैं, शिव जी के मंदिर में जाने से ही समस्या समाप्त हो जाती है। पर शिव जी के मंदिर में जब जाइएगा तो शाम के वक्त एक दिया जरूर जलाइएगा, और वो दिया घी का तेल का कोई भी हो सकता है, पर उस दीपक में मन्नत अगर आप कोई मांगते हैं तो उसमें एक लौंग डाल दीजिएगा, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। शिव जी को जो पसंदीदा वस्तु है, बेलपत्र है, धतूरा है, उसका फल है, ये सभी चीज़ें आप अर्पित करें तो आपके राहु केतु और शनिदेव तीनों ही शांत हो जाते हैं और जीवन में चमत्कारिक लाभ मिलते हैं। और ख़ासकर अगर राहु पीड़ाएं दे तो लौंग अर्पित कीजिएगा। आप चाहें तो ये लौंग अपने तकिए के पास रखकर सोइए और अगले दिन डाल दें। अगर घर में कोई बीमार है तो एक छोटा सा प्रयोग करें। रात में उनके सिराहने आप एक लोटा पानी में पांच पीपल के पत्ते रखकर पानी को ढककर रख दें। अगले दिन सुबह इसी जल को ले जाकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें, पीपल का पत्ता भी अर्पित कर दें। उनके स्वास्थ्य की समस्या धीरे धीरे दूर हो जाएगी। अगर दवा नहीं काम कर रहा था तो काम करने लगेगा। ये सिंपल सा प्रयोग है। वैसे अगर आप रात में भूल गए हैं, सुबह ये वीडियो देखे हैं, तो एक लोटा पानी ले लीजिएगा और उनके ऊपर से सात बार जो व्यक्ति बीमार है बार वार कर आप शिव जी पर चढ़ा दीजिएगा। क्योंकि शनिवार के दिन है तो शनिवार के दिन बहुत सारी वस्तु नहीं खाई जाती है, जैसे कि लाल मिर्च, मसूर की दाल और दूध दही खाते हैं तो उसमें गुड़ या चीनी डालकर खाइए। प्लेन दूध दही वैसे भी नहीं खाना चाहिए, दोष लगता है। निगेटिव एनर्जी से बचने के लिए शनि अमावस्या के दिन खास प्रयोग किए जाते हैं, क्योंकि नकारात्मक ऊर्जा का मतलब जो लोग आपको पसंद नहीं करते, जो आपके दुश्मन हैं, टोने टोटके, गृह क्लेश, तमाम तरह की परेशानी होती है। इन सभी तमाम उलझनों से बचने के लिए शाम के वक्त आप काले कुत्ते को रोटी में एक बूंद तेल, सरसों का तेल, आगे पीछे दोनों साइड हल्का सा लगा दे, ज़्यादा तेल मत लीजिएगा, और उसमें थोड़ा सा गुड़, एक चुटकी काला तिल डालकर आप खिला दें काले कुत्ते को। ऐसा करने से आपके बिगड़ा हुआ शनि जो है कुंडली का, वो आपको शुभ फल देने लगता है, जीवन की मुश्किलें कम हो जाती है। रात में सोने के पहले इस अमावस्या तिथि को एक छोटा सा काम कीजिएगा, एक लौंग ले लें अपने हाथ में। वैसे आप शाम में जब दिया बाती कीजिएगा तो लौंग डालकर ही पूरे घर में दिखाइएगा। इससे क्या होगा ना, निगेटिव एनर्जी शांत हो जाती है और मन्नत पूरी होती है। रात में सोने के पहले एक लौंग लेकर अपने सर से उल्टा वार कर उत्तर दिशा की ओर फेंक दे तो जीवन की मुश्किलें कम होती है।
अगर शत्रु विरोधी ज़्यादा परेशान करे तो इस अमावस्या के दिन एक छोटा सा काम कीजिए। आप 40 दाने चावल, 38 दाने काली उड़द साबुत ले लें, एक नींबू ले लें और पास में घर से बाहर निकल कर कहीं मिट्टी में गड्ढा करें। चावल और उड़द उसमें गड्ढा में डाल दें मिट्टी में, नींबू काट के उसमें निचोड़ दें और बचा हुआ नींबू भी उसी में डालकर मिट्टी कवर कर दें। शत्रु का नाम लेते रहें, आपके शत्रु विरोधी शांत हो जाएंगे, आपको कभी मुश्किल में नहीं डालेंगे, आपको परेशान नहीं करेंगे। ये प्रयोग अगर खास दिनों में किया जाए, लगातार तीन दिन करना है, जैसे कि इस शनिवार आपने किया तो दो शनिवार और कर लीजिएगा, तो आपके जीवन के शत्रु विरोधी भी शांत होंगे, धन की मुश्किलें भी दूर होंगी, राहु केतु शनि भी शांत हो जाएगा और पितृदेव भी प्रसन्न होंगे।
हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।